मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर महेंद्र सारण और बहुत बहुत स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो मैं आज इस वीडियो में तुम सभी विद्यार्थियों को बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी देने जा रहा हूँ, जो एमए फाइनल के विद्यार्थी है pandit dindayal uni शेखावाटी और जो matasay uni अलवर से जो बच्चे हैं वो विशेष रूप से ध्यान दें, क्योंकि उनका पहला पेपर हो चुका है, दूसरा पेपर उनका 26 तारीख को है एमए फाइनल का। जो pandit dindayal uni के छात्र हैं उनके जो सेकंड पेपर है जो 26 तारीख को है, twenty century literature prose and fiction है। और दूसरा जो matasay uni के जो विद्यार्थी हैं उनके जो पेपर है वो है English history trends and research methodology. और जो एमए फाइनल का जो पेपर दे रहे हैं राजस्थान यूनिवर्सिटी से, उनके अप्लाइड लिंग्विस्टिक का पेपर है। तो ये सभी विद्यार्थी बड़े ध्यान से सुने जो मैं इंपॉर्टेंट जानकारी देने जा रहा हूँ। अब मैं बात करता हूँ पहले pandit dindayal uni MA final के छात्रों के बारे में, जिनका सेकंड पेपर है, जिस पेपर का नाम है twenty century literature prose and fiction. अब मैं बताता हूं कि उन्हें इस पेपर को किस तरह से हल करना है ताकि वो एक अच्छी मार्किंग ले सके। तो देखो आपके इसमें सिलेबस में जो है वो आपके एरिस्टोटल है, वी एस नायपोल है, बर्ट्रेंड रसेल है सेक्शन ए में, और सेक्शन बी में आपके जेम्स जॉयस का portrait of the artist and young man है, और डी एस लॉरेंस का द रेनबो है, और सेक्शन सी में वर्जीनिया वुल्फ का टू द लाइट हाउस और टू द टू टॉय शॉप है। अब इसमें कौन कौन से लर्न करने हैं, तो देखो सेक्शन ए में हमें लर्न करना है वी एस नायपोल का इंडियाज बाउंडेड सिविलाइजेशन और बर्ट्रेंड रसेल का ideas that have helped mankind और ideas that have harmed mankind. ये दोनों हमें लर्न करना है। ये इसलिए लर्न करना है कि इन दोनों में से एक्सप्लेनेशन भी आएगी और लॉन्ग क्वेश्चन भी आएगी, पहला फायदा। दूसरा यह है कि इन, इन दोनों में लिखने को बहुत मैटर है। अगर आप वी एस नायपोल लिख रहे हो और थोड़ा बहुत भी अगर आपने अध्ययन किया हो तो भारत की सभ्यता को नुकसान पहुंचाने वाले जो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जो कारण रहे आप उनके बारे में लिखिए। विज्ञान की अनुपलब्धियां हमारे लिए कैसे हानिकारक रही, परमाणु बमों का आविष्कार किस, किस प्रकार हानि, हानिकारक रहा, क्षेत्रीय दलों को डुबोना और केंद्र शासित जो सरकारें हैं वो गलत तरीके से पा-, पावर को यूज में लेना वो किस प्रकार हमारे लिए बाउंडेड रहा, वो वी एस नायपोल ने हमें बताया है। और बर्ट्रेंड रसेल ने भी इन्हीं चीज़ों के बारे में हमें बताया। तो इसमें लिखने को बहुत मैटर है। सेक्शन बी में द रेनबो तीन, तीन पीढ़ियों की कहानी है, जिसमें लीडिया लेंस्की है, टॉम है, और फिर लास्ट ला इसमें एक लास्ट ही लास्ट में एना स्क्रेबेंस्की है, उर्सुला है, और जो, अ, मिलिट्री लीडर है उसकी एक कहानी है। तो तीन पीढ़ियों की कहानी को बताया गया। जो पहली पीढ़ी में प्यार को बताया, दूसरे प-, पीढ़ी में लस्ट को बताया गया, और तीसरी पीढ़ी में लस्ट के साथ साथ मॉडर्निटी को बताया है कि उन्होंने किस तरह से अपने आप को लस्ट के प्रति झुको दिया है। और अगर मैं बात करता हूँ टू द लाइट हाउस की, वर्जीनिया वुल्फ का बहुत अच्छा नोवेल है, जिसमें इसने परिवारवाद को बताया है कि किस तरह मिस्टर एंड मिसिज रामसे अपने बच्चों को पालते हैं, मिस्टर मिसिज रामसे अपने बच्चों के प्रति डेडिकेटेड रहती है, उनके मरने के बाद फिर मिस्टर रामसे उसका ख्वाब कैसे पूरा करते हैं अपने बच्चों को टू द लाइट हाउस की यात्रा करवा करके।
तो इनमें लिखने को बहुत मैटर है। तो जो पंडित dindayal uni के छात्र हैं वो विशेष रूप से ध्यान से सुने, पेपर को पॉइंट टू पॉइंट करेंगे और नंबरिंग डाल के करेंगे और पॉइंट में भी पॉइंट डालने की कोशिश करेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन में 10 से 12 पॉइंट से किसी भी पॉइंट में आपको कम आंसर नहीं देना है। वर्ड लिमिट 7 से 8 पेज रहेगी। इसका प्रॉपर वीडियो मैंने एक लंबा वीडियो बना रखा है, आप प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं। अब बात करते हैं matasay uni के छात्रों की। उनका भी 26 को पेपर है, जिनका English literature, history and research methodology का पेपर है। बच्चे इसमें परेशान इसलिए हो रहे हैं क्योंकि इसकी सीरीज नहीं मिल रही, पासबुक नहीं मिल रही। तो देखो मैं बता दूं, ये पूरा का पूरा रिसर्च पर है, जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज क्या है, ग्रामर की उपयोगिता क्या है, टीचिंग मेथड्स क्या है, और डिप्टोंग्स मोनोफोटोंग्स क्या है, क्लोज क्या है, फ्रेजेज क्या है, इनके बारे में पूछा गया है कि इंग्लिश हिस्ट्री कहाँ से आई, इंग्लिश लिटरेचर का क्या प्रयोग हुआ, उसमें ग्रामर का क्या प्रयोग हुआ, और ग्रामर की इंपॉर्टेंस ही क्या है, और ग्रामर जो है वो किस तरह से भाषा सीखने में हमारी मदद करती है, है कि नहीं है, इन सारी चीज़ों के बारे में पूछा। तो इसमें सेक्शन ए, बी, सी और डी चार दिए गए हैं, जिसके सेक्शन ए में आपको क्लोज फ्रेजेज के बारे में, इनके बारे में पूछा जाएगा, वर्ड मीनिंग के बारे में पूछा जाएगा, और साउंड के बारे में पूछा जाएगा, वोवेल साउंड, कॉन्सोनेंट साउंड के बारे में पूछा जाएगा, और इसमें वर्ड स्ट्रेस के बारे में पूछा जाएगा, सफिक्स के बारे में पूछा जाएगा, और डिस्कोर्स एनालिसिस के बारे में पूछा जाएगा, और वर्ड मैपिंग के बारे में पूछा जाएगा, वर्ब पैटर्न के बारे में पूछा जाएगा। जो दूसरा है उसमें इंग्लिश लैंग्वेज की हिस्ट्री के बारे में पूछा जाएगा, और तीसरे में रिसर्च के बारे में पूछा जाएगा, रिसर्च एनालिसिस का क्वेश्चन आएगा। तो इसको बहुत ध्यान से पढ़े, इसका मैटर बहुत कम है। जो भी छात्र इस विषय को पढ़ रहे हैं वो विशेष रूप से इसको ध्यान से पढ़ें। जिसके पास मैटर नहीं है हमारे पास, उसको मैटर मिल जाएगा यहाँ से। जिसको भी ज़रूरत है वो हमारे से मैटर प्राप्त कर सकता है, मैं उसको ज़रूर गाइड करूँगा। अब मैं बात करूंगा I M A final के राजस्थान यूनिवर्सिटी के छात्रों की। अप्लाइड लिंग्विस्टिक का पेपर है, सेम matasay uni वालों की तरह अप्लाइड लिंग्विस्टिक का पेपर उनके है, लेकिन इसमें राजस्थान यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए इतना डिफिकल्ट नहीं है। सेक्शन ए में पूरी थ्योरी है, विडोसन की थ्योरी है और रोलैंड बर्था की है। विडोसन की स्टाइलिस्टिक्स और रोलैंड बर्था की इंट्रांजिटिव वर्ब का पूरा का पूरा पैटर्न याद करके लेके जाना सेक्शन ए में। सेक्शन बी में आपके नाउन क्लोज है, वर्ब क्लोज है, फ्रेज है, और इसी में ही आपके वर्ब का पैटर्न दिया हुआ है, जिसमें रेगुलर इरेगुलर वर्ब के बारे में, डायनामिक स्टेटिव वर्ब के बारे में ये पूछा जाएगा आपके। और जो तीसरा जो सी सेक्शन है उसमें एम्बिगुटी के बारे में पूछा जाएगा, ट्रांसफॉर्मेशन में सिंपल को कंपाउंड में चेंज करवाना, कंपाउंड को सिंपल में, सिंपल को कॉम्प्लेक्स में, कॉम्प्लेक्स को सिंपल में। तो इसके लिए आप कंजक्शन आसानी से पढ़ सकते हैं, एक्टिव पैसिव आप आसानी से पढ़ सकते हैं, और ट्रांसफॉर्मेशन का जो चैप्टर है वो आसानी से पढ़ सकते हैं। और ध्यान रहे, वर्ब जरूर पढ़ के जाना, वर्ब से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन आएंगे। फिर इसमें नोट मेकिंग का क्वेश्चन आता है, जिसमें इक्लिप्स के बारे में पूछा जा सकता है, इन्वर्जन के बारे में पूछा जा सकता है, सब्जेक्ट वर्ब इन्वर्जन के बारे में, इंडो और इक्लिप्स के बारे में पूछा जा सकता है आपके। तो ऐसे कई सारे थीम फोकस के बारे में पूछा जाएगा आपसे, तो ये जरूर याद करके जाएं। सेक्शन डी में आपके टीचिंग मेथड है, जिसमें ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड है, सिचुएशनल मेथड है, स्ट्रक्चर मेथड है और कम्युनिकेटिव लैंग्वेज के बारे में।
आपने रीट की तैयारी करी है तो आपको इस बात का अच्छा पता होगा। तो इस तरह से आप इस पेपर को कंप्लीट कर सकते हैं। बहुत अच्छा पेपर है, स्कोरिंग पेपर है, लेकिन ध्यान देने की बात है, बिल्कुल ध्यान से करके आओगे, वर्ड टू वर्ड और पैटर्न टू पैटर्न इसको करके आओगे। तो वीडियो कैसा लगा लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much dear friends, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।